नमस्कार दोस्तों, सेल्फ स्टेटी ग्रूप में आप सभी लोग का स्वागत है जैसा कि हमने पिछले वीडियो में आप सभी लोग को बताये थें कि हमारे टीम के तरफ से एक मुहीम चलाया जा रहा है जिसके अंतरगत आप सभी को 10 मौडल पेपर एक हजार समान ग्यान के प्रश्ण, एक हजार समान बिग्यान के प्रश्ण, पांसो प्रेट्रोल एवन टीजल इंजन के प्रश्ण, दोसो याता याते में परिवहन के प्रश्ण, दोसो समान हिंदी के प्रश्ण, और सो समान इंगलिस के प्रश्ण, देने की बात कहे गई थ उन्हीं सारी सुवधाओं को ख्याल में रखते हुए आज हम लोग समान बिग्यान के 25 अतिमहत्पून के साथ आपके बिच उपस्तित हैं देर न करते हुए चलते हैं अपना प्रश्ण क्योर पाला प्रश्ण है भू अस्थाई उपगरा कहां कितने किलोमेटर को चाई पर अस्थापित किया जाता है आप्शन को अंसार इसका से इंसर हो जाएगा 36,000 किलोमेटर अतार्थ भू अस्थाई उपगरा 36,000 किलोमेटर को चाहिपर अस्थाफित के जाता है इसका अवर्थकाल कितना होता है इसका अवर्थकाल 24 घंटे का होता है और इसका वर्थकाल मतलब परिकेमा काल जो होता है 24 घंटा का होता है अब ने अश्ट कोचन को चलते हैं पिर्थीवी से किसी बस्तु को कितना स्पीट से फेका जाए क्यों गुर्थवे छेत्र को पार कर जाए साथियों परहे जाने के 5 सेकेंड बाद हम इसे सही जवाब टिक करेंगे इसके बीच आप सभी अपना सही अंसर ध्यान रखेंगे और भी से मिलान करेंगे नेश्ट कोचन को चलते हैं हम लोग अप एच्छी घनत किसके द्वारा मापा जाता है बताइए अप एच्छी घनत किसके द्वारा मापा जाता है अप एच्छी घनत को हैड्रोमीटर के द्वारा मापा जाता है option number 1 micrometer का प्रयोग किसके लिए किया जाता है micrometer का प्रयोग सुच मेंभस्तूों को देखने के लिए किया जाता है lektometer नामा केंद प्रशन कियो और के लिए किया जाता है अब चलते नेश्ट प्रश्न की ओर एक पानी के बर्तन में बर्फ कर टुकरा तेर रहा है जब पुन्ट रूप से पिग हल जाए तो पानी के सत्य में क्या परवर्तन होगा आप लोग उसे देखिए इसका स्थेंचर हो जाएगा समान रहेगा अताइट इसको सत्य में कोई प्रवर्तन नहीं होगा अब नेस्ट प्रस्ण क्यों चल रहे हैं जब बैरोमेटर का पाठ्यांग धीरे धीरे उपर चड़े तो मौसम में क्या होगा मौसम साफ होने की संभावना होता है जब बैरोमेटर का पाठ्यांग धीरे धीरे नीचे गीरे तो वर्षा होने की संभावना होती है जब बैरोमेटर का पाठ्यांग एक आएक नीचे गीरे तो आंध्य और तुफान आने की संभावना को दरसाती है नेस्ट प्रस्ट के चलते हैं स्यान्ता का गुन किस में पाया जाता है ओप्शन के अनुसार सही अंसर हो जाएगा द्रव एवं गैस में अतार्थ ओप्शन नमबर 4 स्यान्ता का गुन किस में पाया जाता है ठोस में ये गुन नहीं पैजाता है निस्ट कोचन है पानी में सावन गुफोल देने से इसके प्रिष्ट तनाव में क्या परवर्तन होगा सावन में पानी में सावन गुफोल देने से इसका प्रिष्ट तनाव कम जाता है प्रिश्ट नाव कम जाने के कारण ही कपरा अच्छात से साफ होता है क्योंकि पांडी के जोकन होते हैं, डिटर्जेंट के जोकन होते हैं वो कपरे के हर तरह तक जाते हैं और मैल को बाहर निकालने का काम करता है इन्हें स्कॉशन के चलते हैं सभी बिद्दू चिमू के तरंग किसके बने होते हैं सभी बिद्दू चिमू के तरंग किसके बने होते हैं सभी बिद्दू चिमू के प्रोटोन के बने होते हैं अस्तात अप्सन नमबर चार फोटोन क्या होता है परकास के उर्जाओं के सम्मूर को फोटोन कहा जाता है नेश्ट है धातू के उक्साइड होते हैं यहां कुछ कलत लिखा गया है यहां हम लोग धातू लिखेंगे धातू धातू के उक्साइड कैसे होते हैं धात्यूक अक्साइड शारीय प्रविश्टी के होते हैं नेक्स प्रस्रूक चलेंगे लपीजी सिलेंडर में गयास के रिशाब के लिए कौन सा गयास मिलाया जाता है अप्शन के उनसार साई इंसर हो जाएगा मिथालमर केप्टन लपीजी का पूरा नाम क्या होता है लपीजी में कौन-कौन से गयस भरे होते हैं एल्पीजी में नार्माल प्रोपेन और आईशो बिटेन भरा होता है अस्य नेश प्रस्रूक चलते हैं किस परकार के कॉयले को मुलायम कवला कहा जाता है इसका सही एंसर हूजयेगा बीटू मीनस कोईला, बीटू मीनस कोईला को मुलायम कोईला कहा जाता है, इसमें कारवन की मातरा सत्तर से पचासी परतिसतक होती है, सबसे निम्न कोटी का कोईला पीट कोईला है, और सबसे उच कोटी का कोईला एंत्रासाइट कोईला है, एंत्रासाइट में कारवन की मातरा जुराज होता है पचासे पर्सेंट से अधीक होता है क benefit किसकी बनी होती है कवब हो कि कुछ का वित्ति के स्चमान किOK कितना होता है कि carriage कर देद का ilustか पियंच मान कितना होता है मनुस्करत का pH मान कितना होता है 7.4 दूध का pH मान कितना होता है 6.4 साथ किस साथ उधासिन बिलियन का pH मान होता है अतास्तू जल का Judith कितना होता है साथ होता है चलते हैं नेश कोचन की और सरवाध ही इलेक्टॉन बंध होता पाया जाता है स्वाधिक फिल्ट्र बंदुता पाया जाता है कोलरीन में उप्सेन नुम्बर दो है गुरूर इसका सई अंसर हो जाएगा folorine option number 1 kolorine का संकेत क्या होता है kolorine का संकेत CL होता है folorine का संकेत क्या होता है F होता है iodine का संकेत I होता है bromine का संकेत BR होता है next question है मेठा का बेग्यानिक नाम क्या है इसका सई अंसर हो जाएगा मिठे का बिग्यानिक नाम है राना टैगरीना बोस इंडिकास किसका बिग्यानिक नाम है बोस इंडिकास गाय का बिग्यानिक नाम है होमोसापियंस किसका बिग्यानिक नाम है पैतरा टाइगरस किसका बिग्यानिक नाम है यह पैतरा टाइगरस जो बिग्यानिक नाम है सेर का मरकरी का संकेत क्या होता है इसका सजीन सोज़ाएगा मरकरी का संकेत होता है हजी एने किसका संकेत होता है एने जो संकेत होता है सोडियम का होता है एजी किसका संकेत होता है एजी चांदी का संकेत होता है और एयू किसका संकेत है एयू सोना का संकेत है जीव के सबसे छोटे रचनात्मक एवं कर्यात्मक एकाई को कोस्का कहा जाता है कोस्का कधिन को क्या कहते हैं कोस्का कधिन करने वाला विग्यान को साइटोलोजी कहा जाता है नेश कोचन हमारे है मनुस में कितना जोरा गुन सुत्र पाया जाता है मनुस के शरीर में तेश जोरा गुनसुत्र पाया जाता है अतार्थ गुनसुत्र के संख्या कितनी होती है 46 या तेश जोरा भी बोल सकते है निश प्रस्ण हमारा है टमाटर किस वर्नक के कारण लाल होता है टमाटर लाइक व पिंट की उपस्तिती के कारण लाल होता है बीटा नीन किसमें पाया जाता है बीटा नीन नामक वर्नक चुकुंदर में पाया जाता है करोटीन किसमें पाया जाता है करोटीन नामक वर्नक गाजर में पाया जाता है हेमोगलोबिन किसमें पाया जाता है हेमोगलोबिन हमारे रक्त में पाया जाता है नेश कोचन हमारा है बनस्पति विग्यान का सबसे बरा समू कौन सा है बनस्पति विग्यान का सबसे बरा समू है थाय ओफ हाइटा अप्शन नमबर एक नेस्ट कोचन है मटर में मार्स रोग किस के कमी के कारण होता है मटर में मार्स रोग मैगनिस के कमी के कारण होता है अप्सन नमबर चार नेस्ट कमारा प्रोशन है जिव दरब में जिव दरब में ऑक्सिजन की मातरा कितनी होती है जीवदरब में ऐक्षीजन के अलावा 10.5% कारवन और 10% हेड्रोजन और 2.5% अन्यतत्वी पाया जाते हैं एक ब्यास्क मनुस में कितना लिटर रक्त होता है एक ब्यास्क मनुस में 5-6 लिटर रक्त होता है मनुस को सर्वाधिक मातरा में क्या पाय जाता है मनुस को सरीर में सर्वाधिक मातरा में पाय जाता है जल नेक्ष है हमारे सरीर में सर्वाधिक उर्जा का सुरूत क्या है मनुस के सरीर में सर्वाधिक उर्जा का सुरूत है कार्वो हाइड्रेट कर्वोहेड्रेट के द्वारा 50-60% तक उर्जाय की आप उर्टी किया जाता है धन्यवाद साथियों इसी परकार के मत्पूजन कारिक्स के लिए हमारे चानल से जूरे रहिए मिलते हैं निक्स वीडियो में धन्यवाद गुड़बाई